हेलो दोस्तों, आज बनाएंगे panipuri. तो panipuri सबको पसंद होती है, किसको panipuri नहीं पसंद है। और बहुत ही क्रिस्पी बनने वाली है, बिल्कुल भी बिना फेल हुए बहुत ही स्वादिष्ट panipuri बनेगी अगर आप नाप तोल के साथ बनाएंगे और इस तरीके से तो बनाइएगा ज़रूर। बहुत ही क्रिस्पी बनी है, बहुत ही आपको दिखा देते हैं। देखिए, एक भी panipuri बिना फेल हुए और बहुत फुली फुली और बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। मैंने बनाई है, विश्वास करिए। तो इस तरीके से ज़रूर बनाइए एक बार। तो सबसे पहले अगर आप अच्छे से नाप कर हर चीज़ लेंगे ना तो panipuri बिल्कुल भी नहीं फेल होगी और बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। अक्सर शिकायत रहती है कि सबकी panipuri नहीं बनती है या मुलायम हो जाती है। तो सबसे पहले आपको इस तरीके से कोई कटोरी या कप ले लेना है, देखिए, और उससे आपको लगभग आधा कप मैंने यहाँ सूजी ली है। तो आधा कप आपको ये मोटी वाली सूजी है, मोटी वाली सूजी आपको लेना है आधा कप। तो आप मोटी वाली सूजी यूज करिएगा, पतली वाली नहीं। ये देखिए, ये हल्का मोटी वाली सूजी लेनी है जिससे आप उपमा वगैरह बनाते हैं ना, बिल्कुल वही वाली। और उसी कप से तीन चम्मच हम, मतलब एक, अब 1/8 कप हम जो है मैदा ले लेंगे। मतलब चम्मच से आप नापेंगे ना तो 3 चम्मच होगा मैदा ले लेना है आपको। अगर आप हर चीज़ नाप के लेंगे ना तो आपकी panipuri बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। और पानी एकदम खौलता हुआ लेना है, गरम गरम। और पानी आपको ना सूजी का मतलब उससे भी आधा लेना है। तो आप मतलब अगर एकदम नाप तोल के साथ हर चीज़ लेंगे ना तो आपकी panipuri बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। मतलब सूजी आधा कप और मैदा जो है 3 चम्मच बड़ा वाला, मतलब 1/8 कप, और पानी जो है 1/3 कप आपको यूज करना है। पानी थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। तो बस इस तरीके से हम panipuri बना लेंगे। और इसका आटा जो है थोड़ा पानी डालेंगे, अभी जब गर्म है तो हल्का ठंडा हो जाएगा तब इसको पहले स्पून से मिलाएंगे और उसके बाद हाथों से मिलाएंगे। तो पानी आप एकदम थोड़ा सा, मतलब बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा पानी डालिएगा और एकदम सख्त आटा लगाना है। तो इसको लगभग 2-3 मिनट के लिए हम इसको मिला लेंगे, ज़्यादा नहीं गूँथेंगे। तो बस आपको हल्का सा मिला लेना है जिससे अच्छे से मिल जाए एकदम। और अब हम इसको एक कपड़े या किसी थैली से, देखिए इस थैली से ढककर आटे को रख देंगे, जिससे सूजी जो है ना ये अच्छे से फूक जाएगी। और अब इसको एक कपड़े से और पन्नी से ढककर हम रख देंगे लगभग 15-20 मिनट के लिए। तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं।
कढ़ाई चढ़ा देंगे। इसमें मैंने यहाँ लगभग 5 साबुत लाल मिर्च ली है, तीखी वाली है, और 2 चम्मच जीरा लिया है साबुत, और 5-6 काली मिर्च और 4 लौंग। सबको अच्छे से हल्का सा सब भून लेना है और भून कर ग्राइंडर में इसको अच्छे से अब हम बारीक सा पाउडर, हम घर का यूज करने वाले बिना पानी पूरी मसाले के हम घर, तो अब ग्राइंडर से इसका पाउडर बना लेंगे। ये पाउडर पानी पूरी मतलब पानी जो होता है ना उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। तो आप इसको बना कर रख सकते हैं और जब भी आपका मन कहे पानी पूरी इस मसाले को डाल सकते हैं। तो यहाँ हमने इसको पीस लिया है, देखिए बिल्कुल अच्छे से इसका पाउडर बन गया है। ये देखिए, तो पाउडर एकदम परफेक्ट है, दरदरा सा ही आपको पीसना है। और तब तक ये पाउडर हमारा तैयार हो गया है। तब तक हम छोले की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने कुकर ले लिया है और कुकर में हम डाल देंगे मटर। तो मटर यहाँ मैंने 1 कप भिगो कर रात में रख दी थी और मटर अच्छे से फूल चुकी है। और अब यहाँ मैंने मटर के साथ साथ 2 आलू छील कर ले लिए, छील कर धोकर, और आलू को इसमें कट करके डाल देंगे, और इसमें डाल देंगे हम पानी। तो पानी यहाँ 1 गिलास डालेंगे और पानी के साथ साथ इसमें मैंने ना जो है हल्दी पाउडर डाला है। तो हल्दी पाउडर इसमें हल्का सा मतलब 1/4 टीस्पून डालेंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे और कुकर के ढक्कन को लगा देंगे। और इसमें आपको लगभग 3-4 सीटी लानी आनी चाहिए, जिससे आपकी मटर और आलू अच्छे से हो जाएंगे। अगर आप चना रखते हैं तो इसमें थोड़ा टाइम लेती है, इसलिए 3-4 सीटी लगाएंगे। तब तक हम अपना पानी तैयार कर लेते हैं। तो पानी के लिए यहाँ मैंने पुदीना ले लिया, हरा पुदीना। आजकल पुदीना बहुत अच्छा मिलता है हरा वाला, आप इसको सुखा कर स्टोर करके रख सकते हैं। और आटा भी सेट हो गया, तो पहले पूरी बना लेते हैं। और पूरी के लिए आटा भी यहाँ 15-20 मिनट हो चुके हैं। अब इसको वापस से निकाल कर हम 2-3 मिनट के लिए इसको हम गूँथेंगे और ये अच्छे से गुथ जाएगा। उसके बाद हम छोटा छोटा इसकी इस तरीके से लोई तोड़ लेंगे। छोटा छोटा सा आपको तोड़ना है, थोड़ा सा सूखा मैदा डाल देंगे, वरना मैदा बिना डाले ही इसको बेलेंगे। और एक आपको खुरदुरा सा कपड़ा लेना है या जो है बोरी जो होती है चावल वाली, वो वाली बोरी, इसको हम बेल लेंगे छोटा छोटा। तो आपको बहुत पतला नहीं करना है ना बहुत ज़्यादा मोटा रखना है। तो इस तरीके से देखिए दोनों साइज़ इक्वल रहनी चाहिए, ना बीच में पतला करिएगा ना मोटा करिएगा। ये देखिए बिल्कुल इतना ही आपको मोटाई रखनी है। और ये देखिए हमारी हो चुकी है पूरी। अब एक खुरदुरे से कपड़े पर या बोरी पर इसको रखते जाएंगे। पूरी हम मैंने यहाँ मतलब आपको इक्वल वाइज रखनी है और ध्यान रखना है कि कौन सी पूरी आपने पहले रखी थी, तो इसी नंबर वाइज से मैं रख रही हूँ जिसे भूलूँ ना। और जो पहले हमने पूरी बेल कर रखी है वही हम पहले तलेंगे और जो नीचे वाला हिस्सा वाला हिस्सा नीचे ही रहना चाहिए तलते वक्त और ऊपर वाला ऊपर ही रहना चाहिए। बस इसी तरीके से आपको पूरी तलनी है। और तेल जो है आपका ना एकदम अच्छे से गर्म होना चाहिए और फ्लेम को लो मीडियम फ्लेम पर रखिएगा और पूरी को डालकर कलछी से हल्का हल्का सा दबाइएगा नीचे की तरफ, तो आपकी सारी पूरी ना जो है बिल्कुल फूली फूली बनेगी। मैंने पूरी बनाई ना तो एक दो पूरी ऐसे मुलायम थी, तो मैंने सोचा कि अरे कहीं सारी पूरी मुलायम ना हो जाए, लेकिन बाद में ना जो पूरी मुलायम थी वो भी मतलब क्रिस्पी हो गई और सारी पूरियाँ, एक भी पूरी ऐसी नहीं कि जो ना फूली हो। बहुत यकीन मानिए आप एक बार ज़रूर ये वाला तरीका अपनाइएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ प्लीज़ एक बार ज़रूर बनाइएगा। और जैसे कि अगर आपको ना विश्वास हो ना तो आप पहले पूरी बना लीजिएगा, पानी बाद में बनाइएगा, थोड़ा सा बना कर देखिएगा। अगर आपकी पूरी नहीं बनती है ना तो पहले पूरी बना लीजिएगा, पानी बाद में बना लीजिएगा, एक दिन पहले बना कर रख लीजिएगा। और ये पूरी जो है ना कभी भी नहीं मुलायम पड़ेगी, चाहे जितने दिन तक आप इसको स्टोर करके कंटेनर में, एयर कंटेनर में मतलब अच्छे से बंद करके रख सकते हैं। और अब यहाँ पानी बनाएंगे, तो पानी के लिए मैंने ना हरी धनिया ले ली है, लगभग एक बंडल आपको हरी धनिया चाहिए। और इसको हम कट कर लेंगे हल्का सा। सबसे पहले इसको वॉश करने के बाद ही इसको कट करिएगा। बहुत धूल में है। यहाँ आम मैंने रखा था पानी में <laughs> बनाने के लिए, आम का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है मुझको और panipuri के पानी में डालने के लिए बहुत खट्टा मतलब बहुत अच्छा टेस्ट लाएगा। और एक प्याज यहाँ बारीक कट कर लेंगे पानी में डालने के लिए, एक प्याज खाली कट करेंगे और थोड़ा सा पानी में डालेंगे और थोड़ा सा जो आलू का मिक्सचर बनाएंगे रगड़ा उसमें डालेंगे। तो ये दोनों चीज़ें हो गई है। और मिक्सचर में अब हम मिक्सचर में आम डाल देंगे। आम के साथ साथ यहाँ मैंने 6 हरी मिर्च ली है। अगर तीखा कम पसंद करते हैं तो मिर्ची कम डालेगा। हरा पुदीना डाल देंगे। हरा पुदीना डालकर इसको एक बार ग्राइंडर में अच्छे से इसका पेस्ट बना लेंगे। और पेस्ट बनाने के बाद इसमें वापस से धनिया डालेंगे, जो हमने काट कर रखी थी धनिया, उसको डालेंगे और वापस से ग्राइंडर को चलाएंगे। अगर आपको सूखा लगता है तो इसका पेस्ट बना लेंगे बिल्कुल अच्छा सा। और अब इसको छन्नी में छान लेंगे। छानने के बाद आपको इसमें पानी डालना है, अगर आप नहीं छानेंगे तो भी चलेगा। और देखिए इस तरीके से आपको निकाल लेना है। और निकालने के बाद इस पर ठंडा यूज करिएगा या बाद में आप बर्फ़ डाल सकते हैं इसमें, इससे बहुत अच्छा पानी का टेस्ट इसमें मिला देंगे जितना आपको बनाना हो। और अब वापस से इमली थोड़ा डालेंगे, थोड़ा इमली का भी पानी बनाएंगे और इसमें डाल देंगे और अच्छे से छन्नी से इसको छान लेंगे, क्योंकि इमली में ना ऐसा रेशा रहता है तो उसको छानना ज़रूरी है। और पानी यहाँ तैयार हो चुका है। और अब इस पानी में जो हमने दरदरा सा पाउडर बनाया था ना पहले, उस मसाले को इसमें डाल देंगे। तो और कोई भी एक्स्ट्रा मसाला आपको नहीं यूज करना है। और काला नमक डालेंगे, लगभग 1 चम्मच काला नमक डाल देंगे और 1 छोटा चम्मच इसमें सिंपल वाला नमक डाल देंगे जो हम खाते हैं।
एक आधा नींबू का रस डाल दिया है, आधा चाट मसाला थोड़ा सा डाल देंगे। और जो प्याज काट के रखी थी और प्याज डालने के बाद थोड़ा सा नमकीन डाल देंगे। आप चाहें तो बूंदी भी डाल सकते हैं। तो पानी यहाँ हमारा रेडी है। आप इसको फ्रिज में रख दीजिए थोड़ी देर के लिए। तब तक हम रगड़ा बनाएंगे जो पानी पूरी के अंदर डालते हैं। देखिए इसमें मिर्ची भी थोड़ा मैंने डाल दी थी उबलने के लिए। मटर हमारी अच्छे से हो चुकी है। अब यहाँ आलू मटर को निकालेंगे एक कटोरे में और थोड़ा सा मटर को अच्छे से मैश कर लेंगे, थोड़ी को खड़ी रखेंगे और प्याज जो बची थी उसको इसमें डाल देंगे और टमाटर डाल देंगे। और सारी चीज़ों को डालने के बाद ऊपर से धनिया डाल देंगे। धनिया को डालकर अच्छे से मैश कर लेंगे। मिर्ची उबाल कर रखी थी ना, उसको इसमें काट के डाल देंगे। थोड़ा सा इसमें नमक डालेंगे और जो पानी था ना, पानी को भी इसमें डाल देंगे। बिल्कुल भी मत भूलिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और रगड़ा तैयार हो गया है। तो तीनों चीज़ें यहाँ तैयार हो चुकी हैं और अब हम पानी पूरी खाएंगे। तो पानी पूरी बन चुकी है, तीनों चीज़ें तैयार हो चुकी हैं। आप चटनी भी इमली की बना सकते हैं। और अब ये देखिए पानी पूरी फोड़ के दिखा देती हूँ, बहुत ही क्रिस्पी बनी है। और इसमें डालेंगे रगड़ा और डालेंगे पानी और <laughs> खाएंगे पानी पूरी। तो खा लेते हैं, देखिए चलते कैसा बना है। तो थोड़ा बड़ी है पानी, देखिए मैं कैसे खा रही हूँ। तो आप भी ज़रूर बनाइएगा प्लीज़, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपकी पानी पूरी कैसी बनी।